अयोध्या में सबसे बड़े प्रांट प्रतिस्टा उस सब को बस कुछी दिन बाकी रह गए हैं राममंदिर ट्रस्ट की तरफ से 8000 हस्तियों को आमंतिर्थ किया जा चुका है लगभग सभी लोगों ने निमंत्रंट स्विकार कर लिया है वो बात अलग है कि नियोता सिवकार करने के बाद भी कारेकरम में विपक्ष के कुछ नेता शिरकत नहीं करेंगे इस बीच रामलला के नियोते को लेकर कॉंग्रेस में घमासान छिड़ गया है क्यूंकि कॉंग्रेस के दिगज नेताओं के निमंत्रं अस्विकार करने के बाद से कुछ नेता इस फैसले से खुश नहीं है इसी कड़ी में यूपी कॉंग्रेस के पूर्व अध्यक्ष और अयोध्या के पूर्व सांसत रहे निर्मल खत्री ने अपनी ही पार्टी को नसीहत देते वे ये एलान कर दिया कि वो 22 जन्वरी को अयोध्या जरूर जाएंगे कॉंग्रेस नेता निर्मल खत्री ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर एक लंबा चोड़ा पोस्ट लिखा जिसकी कुछ एहम बाते हम आपको बताते हैं इसमें उन्होंने कहा राम भक्त होना कोई पाप नहीं है मुझे इस भक्ति पर गर्व है और मुझे इस बात पर भी गर्व है कि मैं प्रभू राम की नगरी का निवासी ही नहीं वरन मेरी जन्मिस्थली और करम भूमी भी अयोध्या है सभी धर्मों के लोगों को अपने इस्ट देवों पर गर्व करना भी चाहिए खुद को सच्चा रामभक्त बताते हुए निर्मल खत्री ने आगे लिखा मैं धर्म के पाखंड का विरोधी धर्म के साहरे राजनीतिक लाब लेने के हतकंडे का विरोधी हूँ इश्वर के प्रती भक्ती और आस्था मुझ में है इन बातों को लिखने का मतलब ये है कि अयोध्या में 22 तारीक को राममंदिर प्रांट परतिस्टा के कारेक्रम के संदर में राम जन्भूमी ट्रस्ट के महासचेव चंपतराय के विक्तिकत निमंतरन का सम्मान करते हुए मैं इस कारेक्रम में भाग लूँगा प्रांट परतिस्टा समारों में जाने की घोश्टा करने के साथ पूर्व सांसद ने अपनी पारटी को नसीहत देते वे कहा किसी भी दल या संगठन की विचारधारा से लड़ाई वैचारिक आधार पर अपने संगठन को मजबूत करके ही की जा सकती है ना की कोई जवाबी इवेंट करके एक सच्चा कॉंग्रेसी होने के नाते मेरा यागरे है कि इवेंट की राजनीती को छोड़कर हम अपने विरोधियों से वैचारिक धरातल पर अपने संगठन को मजबूत करने और उसके द्वारा जन्मारस में भी अपनी भावना का प्र समझने वाले समझी गए होंगे बहराल राममंदिर के उद्गाटन से कुछ दिन पहले आयोध्या के पूर सांसत के इस पोस्ट ने कॉंग्रेस में मचे तूफान को और हवा दे दी है भारत की बाद रोहित सिंग सावल के साथ सिर्फ एबीपी नियूस पर एबीपी गंगा खबर आपकी जवाआपकी